डियर पेरेंट्स, ऑनलाइन क्लासेस के दौरान टीचर्स के द्वारा जो भी कंटेंट व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर किया जा रहा है, जैसे कि वीडियोस या इमेजेस या तो पीडीएफ फाइल, वही कंटेंट Neverskip के Parent app में भी अपलोड किया जाएगा। इसमें आपको यह फ़ायदा रहेगा कि ये जो भी कंटेंट Neverskip के ऐप में अपलोड है, Parent app में, वो सर्वर पे स्टोर होगा, आपके मोबाइल की मेमोरी फुल नहीं होगी। उसके अलावा व्हाट्सएप ग्रुप के अंदर आपको कंटेंट सर्च करने के लिए कई दिक्कत, कई दिक्कतें होती है, क्योंकि बार-बार बहुत सारे मैसेजेस भी बीच में आते रहते हैं। Parent app के अंदर डायरेक्टली उस पर्टिकुलर चाइल्ड को आपको सिलेक्ट करने से, आपके बच्चे को सिलेक्ट करने से पूरा कंटेंट, जो कंटेंट्स अपलोड हुआ है सिर्फ वही आपको शो होगा, जिससे आपको बहुत आसानी हो जाएगी। इसके लिए आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आप प्ले स्टोर ओपन कीजिए और Neverskip Parent app यहाँ पे आपको टाइप करना होगा। इस ऐप को इंस्टॉल कर लीजिए। इंस्टॉल करने के बाद आप ओपन पे क्लिक कीजिए। आप जब ओपन के पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको ये रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंटर करने के लिए बता रहा है। ये रजिस्टर्ड नंबर वो मोबाइल नंबर है जिस पे आपको हमेशा स्कूल से जो भी, अ, टेक्स्ट मैसेजेस आते हैं या ब-, आपके बच्चे के बर्थडे पे जो ग्रीटिंग मैसेज आता है, वो नंबर जो रजिस्टर्ड है उसी नंबर को आपको एंटर करना है। जैसे यहाँ पे मैंने मेरा रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर एंटर कर दिया है। रजिस्टर्ड नंबर एंटर करने के बाद एक ओटीपी यहाँ पे आएगा 4 डिजिट का, जिसे मुझे यहाँ पर टाइप करना होगा। अगर आप, अ, किसी और मोबाइल में आपका, अ, रजिस्टर नंबर यूज़ कर रहे हैं लेकिन आपको Neverskip का ऐप किसी और मोबाइल में चाहिए तो सेम प्रोसेस आप फॉलो कीजिए। सिर्फ आपको ये ध्यान रखना है कि जो ओटीपी आया है उस मोबाइल पे, उस ओटीपी को आपको यहाँ पे टाइप करना होगा। तो इस तरह से आप सिर्फ उस ओटीपी को, जिस रजिस्टर नंबर पे जो ओटीपी आया है, आप इसको टाइप कर लेंगे इसमें, तो इस सेकंड मोबाइल पे भी इसी तरह आप Parent app भी यूज़ कर सकते हैं। एक बार Parent app आपका जब इंस्टॉल हो जाता है उसके बाद आपको यहाँ पे जो 3 लाइंस आ रही है उस पर टैप करना होगा, कंटेंट लाइब्रेरी पे क्लिक करना होगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे मेरे दो बच्चे हैं, एक का नाम है रोनेल, एक का नाम है स्टेनी। तो मुझे जिस बच्चे का कंटेंट देखना है ऑनलाइन कंटेंट, मैं उस बच्चे को सिलेक्ट करूँगा। जैसे यहाँ पे मैंने दूसरे बच्चे को सिलेक्ट करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो ये कंटेंट्स ऑलरेडी इस बच्चे के लिए टीचर्स के द्वारा पोस्ट किया गया है। अभी यहाँ पे सब्जेक्ट वाइज बहुत सारे आ रहे हैं। अब मैं चाहता हूँ कि मुझे सिर्फ मैथ्स का कंटेंट देखना है तो मैं यहाँ पे ड्रॉप डाउन में जाके सिर्फ मैथ्स सिलेक्ट करूँगा तो यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ मैथ्स का कंटेंट शो होगा। ये देख सकते हैं आप, यहाँ पे मैथ्स का ही शो हो रहा है। अब मैं अगर सिर्फ साइंस का देखना चाहता हूँ, मैं साइंस पर टैप करूँगा तो सिर्फ और सिर्फ साइंस का कंटेंट मैं देख पाऊँगा। अगर आप डेट वाइज भी फिल्टर करना चाह रहे हैं कि भी टीचर ने जब अपलोड किया था उस डेट के, जैसे 13 को कोई कंटेंट अपलोड नहीं हुआ था, अगर मैं इसको 11 करके देखता हूँ, 11 को ये कंटेंट अपलोड हुआ था, तो डेट वाइज भी मैं उसको शॉर्ट करके देख सकता हूँ, तो पर्टिकुलर कंटेंट ही दिखेगा।
अब यहाँ पे मैं इसे ऑल कर देता हूँ और यहाँ पे वापस फिल्टर हटा देता हूँ। अब यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे जैसे रैशनल नंबर नाम का एक कंटेंट यहाँ पे अपलोड किया गया है बाय टीचर के द्वारा। यहाँ पे उन्होंने एक वीडियो और तीन इमेजेस यहाँ पे अपलोड की है। जब मुझे वीडियो देखना है तो मैं वीडियो पर टैप करूँगा तो वीडियो स्क्रीन पर शुरू हो जाएगी। जैसे मैं टैप करूँगा स्टार्ट होने के लिए तो इस तरह से आप वीडियो कंटेंट देख सकते हैं। उसके अलावा टीचर ने जैसे ये जो इमेजेस पोस्ट किए, जहाँ पे आपको एक छोटे से आइकन दिख रहे हैं ब्लू कलर में, जब आप उस पर टैप करेंगे तो जो भी इमेजेस या पीडीएफ अपलोड की गई है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं। देखो ये फर्स्ट नंबर की इमेज है, ये सेकंड नंबर की इमेज है और ये थर्ड नंबर की इमेज है। तो इस तरह से आप जो भी इमेज भी टीचर्स के द्वारा पोस्ट की गई है इसे देख सकते हैं। वापस आपको अगर फर्स्ट आपके जो पहला बच्चा है उसकी डिटेल्स चेक करना है, वापस आप ऊपर जा, ऊपर यहाँ पे टैप करके स्टूडेंट को सिलेक्ट कीजिए और उस बच्चे का जो भी कंटेंट अपलोड हुआ हुआ है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो इस तरह से Parent App में जो भी कंटेंट टीचर व्हाट्सएप में पोस्ट कर रहा है उसे आप देख सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको आपका रजिस्टर्ड नंबर कौन सा है उसमें कोई भी दिक्कत हो तो आप स्कूल के जो दो नंबर है eight double zero three zero three seven four one zero या तो seven zero one four one seven four seven two zero पर ऑफिस टाइम ऑफिस टाइम में कॉल करके आप इंक्वायरी कर सकते हैं। Thank you.